दोस्तों, आप देख सकते हैं LG की ये washing machine है और इसमें problem ये आ रही थी कि इसकी जो motor है स्पिन और वाश, पहले तो क्या है कि स्पिन चल रही थी और वाश नहीं चल रही थी। जब कुछ दिन बाद इसकी वाश भी बंद हो गई, उसका रीज़न क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। आपको आड़ी करनी है मशीन और इस तरीके से तीन पेज इसके एक साइड में होते हैं, तीन एक साइड में होते हैं। हालांकि हम इसको कस रहे हैं, लेकिन मैंने आपको बताया कि ये पेच यहाँ से आपको खोलने होते हैं। और इसके अलावा एक पेच होता है बिल्कुल नीचे इसके पेंदे में और आगे की तरफ होता है, उस पेच को भी खोलना है। टोटल सात पेच होते हैं इसमें इसको अलग करने के लिए। तो आप इसको इस तरीके से अलग करेंगे। यहाँ पर आप देखें, मशीन की motor हम पहले खोल लगे थे, हम इसको रिपेयर करके लाए तो फिट करके आपको बताएंगे। तो मैं आपको दिखाऊंगा, आप यहाँ देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या है, सोकर के ऊपर से ही motor को खोला है स्पिन को, और इसके अलावा वाश को भी हमने खोला है, दोनों की वाइंडिंग हुई है, आप यहाँ देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने स्पिन की motor को लगाएंगे इस तरीके से, आप यहाँ देख सकते हैं। और ब्रेक का आप ध्यान रखें, ब्रेक के हिसाब से हम इसको लगाएंगे। हालांकि इसका ढक्कन जो क्या है, ढक्कन ख़राब है, ढक्कन की वजह से इसका ब्रेक हमने डायरेक्ट कर रखा है, यानी कि इसका जो ब्रेक है वो नहीं लगेगा। तो यहाँ पर आप देखें, ये हमने बिठा दिए सोकर पर, और जैसे सोकर आने चाहिए उसके हिसाब से बिल्कुल। और आप चाहें तो जब motor खोलते हैं तो सोकर के नीचे से भी इसको खोल सकते हैं, लेकिन हमने क्या है कि जब अलग ही कर ली तो ऊपर से ही खोलना इसको उचित समझा। और ये वाश की motor है, इस तरीके से इसको लग जाएगी। इसके लॉक होते हैं, उनमें सेट कर दीजिए, और इनके तीन पेच होते हैं, इन पेचों को आप टाइट कर दीजिए। तो आप यहाँ देख सकते हैं तीन पेच इसके हैं और इसके अलावा तीन पेच हैं जो स्पिन की motor के हैं। तो अब इनको क्या करेंगे, हम अच्छे से पेचकस से टाइट कर देंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे ये पोलोथीन हमने क्यों लगा रखा है। पोलोथीन लगाने का एक मेन कारण है, इसमें क्या होता है कि जब हम बूफर change करते हैं तो कुछ टाइम बाद, साल दो साल में या तीन साल में वो ख़राब हो जाता है। जैसे ही बूफर ख़राब होगा तो motor के अंदर पानी जाएगा और पानी जाते ही motor हमारी ख़राब हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने पोलोथीन को इसीलिए लगाया है कि अगर बूफर लीक हो जाता है तो motor बच जाएगी। और दोस्तों, जब लीक होता है तो इसके नीचे से पेंदे से पानी टपकता है, तो उस कंडीशन में आपको क्या है कि पानी अगर टपक रहा है नीचे से तो आपको ये चेक करवानी होती है कि पानी कहाँ से आ रहा है। अगर आपको रीज़न पता चल जाता है तो तुरंत आप उस जो भी कमी है उसको सही करवाएं, उससे क्या है और ज़्यादा फॉल्ट नहीं होगा। तो इसमें क्या है कि इसकी वाश भी ख़राब हो गई थी और इसी वजह से ख़राब हुई थी। इसमें क्या है कि जब ये चलती है रूटीन मतलब बहुत स्पीड से, तो इसका पानी मतलब चारों तरफ जाता है हल्का फुल्का। तो इसमें क्या है कि कुछ परसेंट कुछ परसेंट पानी इसका वॉश में भी चला गया था, जिसके कारण कुछ वायर इसके जल गए थे।
पूरी motor इसकी नहीं फूकी थी, दोनों की कुछ वायर जले थे। तो हमने क्या है फिर इसको पूरा नया वाइंडिंग क्या है और इसको हम सेट कर देंगे। जब ये अच्छे से सेट हो जाएगी तो आपको मैं बताऊंगा इसका कनेक्शन कैसे हम करेंगे। दोस्तों वैसे तो इसमें कलर कोड होता है, लेकिन अगर आप अपने हिसाब से करना चाहते हैं बस चार वायर निकाल कर, तो उसको भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर हमने क्या है कि यहाँ पर हमने इसके कलर कोड के हिसाब से लिया है, तो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें जो वाश की motor है हमारी उसके कनेक्शन करेंगे। तो इसमें आप देखें पीला एक तार है जो कि ऊपर जा रहा है और एक लाल तार है, ये वाश का है। मतलब इसमें क्या है कि रिवर्स फॉरवर्ड घूमती है और इसके अलावा एक वाइट कलर है जो इसका मेन है, मतलब मेन जो डायरेक्ट लगेगा वो है। तो ये तीन कलर के वायर हैं, लेकिन अगर आप चार तार से लगाना चाहते हैं तो एक जो दो तारों को एक करेंगे रनिंग स्टार्टिंग को, तो वो तो वाइट में लगेगा और बाकी कैपेसिटर की तार लाल और पीले पे लग जाएगी। ये कनेक्शन चार तार वाला होता है और ये जो कलर कोड से आप आसानी से कर ही सकते हैं, कोई problem आपको नहीं आएगी। अब इस पर तो हम टेप कर देंगे वाश वाली पर, और जो इसकी स्पिन की motor के वायर हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। जो मैंने आपको बताया सेम उसी तरीके से हम कर सकते हैं। इसमें भी क्या है कि मेन है जो वाइट है और इसमें जो कलर क्या है कि जो स्पिन की motor का था, ये दो वायर थे स्पिन के, ये चेंज हो गए, उल्टे सुलटे हो गए थे मतलब। तो हमने क्या है कि ये अलग तरीके से लगेंगे। और इसमें अगर आपको पता है तो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, लेकिन कलर कोड के हिसाब से आप वायर निकालेंगे तो कोई परेशानी आपको नहीं आएगी। अगर चार तार निकालते हैं तो आप मेन का ध्यान रख लें। इसमें मेन जो है कैपेसिटर वाली वो ग्रे कलर की वायर है और इसमें जो कॉमन थी वो आपकी ये वाली वायर थी जिसमें पीली लाइनिंग और काले लाइनिंग आ रही है। तो यहाँ पर हमने क्या जब वाइंडिंग की थी तो ये तार मिसमैच हो गई थी, मतलब इधर से उधर हो गई थी। और इसमें भी स्पिन में भी वाइट कलर का मेन है, बाकी दो कैपेसिटर की वायर हैं जिनमें से ग्रे कलर की मेन होती है इसमें। तो इस तरीके से हम इसकी वायरिंग कर देंगे। वायर हमने लगा दिए हैं, ये अर्थिंग का वायर है, इसको भी हम लगा देंगे यहाँ पर बहुत ही आसान तरीके से। ये इसकी वायरिंग हो गई। अब इसके बाद हम इसको क्या करेंगे, इसमें अगर आपने मतलब वूफर की वजह से ये ख़राब हुई है तो वूफर को ज़रूर चेंज करना है। और वूफर आप ज़रूर चेंज करें, क्योंकि वूफर चेंज नहीं करेंगे तो दोबारा लीक होने से ख़राब हो सकती है। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये पेच अच्छे से टाइट कर देना है, लूज कोई नहीं छोड़ना है। और आप कनेक्शन इसके देख सकते हैं।
यहाँ पर ये बूफर आपको चेंज करना होता है। बूफर के बारे में मैं आपको थोड़ा डिटेल से बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये क्या है कि वो पुराना है, ये नया है, LG का ही है। और इसको लगाने की एक तरकीब होती है कि पीछे की तरफ से इसको प्रेस किया जाता है और आगे की तरफ धक्का देकर इसको इजीली लगा दिया जाता है। इसके अलावा इस पर एक चिपकाने का आइटम लगता है, मतलब जिसको हम सिलोचन या फिर मार्क्सोबॉन्ड भी कुछ इस तरह की आती है। तो वो जब आप परचेज करेंगे जहाँ से, वहाँ पर आपको इजीली मिल जाएगी। तो उसको लगाना ज़रूरी है कि ताकि कई बार ऐसा होता है कि हल्की फुल्की लीकेज भी हो जाती है और ये क्या है निकल भी जाती है कई बार। तो इस तरीके से फिर हम इसको फिट कर देंगे, इसके सारे पेच कस देंगे, कनेक्शन हमने कर ही दिए इसके। और इसके बाद क्या है कि बहुत ही आसान तरीके से दोस्तों, जब ये खुलती है तो इसका गियर बॉक्स भी आप आसानी से चेंज कर सकते हैं। इसी तरीके से पूरा खोलना होता है। दोस्तों ये क्या है कि LG और सैमसंग की जो washing machine होती हैं उनमें ये सिस्टम होता है, उसका भी बेसिक सेम इसी तरीके से है और मतलब इसी तरीके से वो खुलती है। उसका भी गियर बॉक्स वगैरह इस तरीके से चेंज कर सकते हैं आप, बहुत आसान है, कोई भी दिक्कत आपको आने वाली नहीं है। तो यहाँ पर जब हम इसके बैठाएंगे तो इसकी जो ड्रम की पुली है उसको सेंटर में लगाकर बैठा देंगे और इसका जो पेच का कट होता है साफ्ट पर ड्रम के पर, उस पेच के कट को बराबर रख कर उस पेच को हम टी से टाइट कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने तैयार कर ली है, इसकी बेल्ट भी चढ़ा दी है और मैं आपको अभी चेक करा के इसको दिखाऊंगा। और उसके बाद हम इसका पीछे का पैनल लगा देंगे वायरों को सेट करके। तो यहाँ पर हम पहले इसको चला कर देख लेते हैं और फिर आपको चेक करा देते हैं। तो यहाँ पर हम वायर लगाएंगे और वायर लगाने के बाद यहाँ पर स्विच ऑन करेंगे तो आप देख सकते हैं वॉश भी हमारी चल गई है। और मैं आपको स्पिन भी दिखा देता हूँ, स्पिन भी हमारी धर्राटे काट रही है। तो आप यहाँ देख सकते हैं इस तरीके से आप अपनी washing machine को रिपेयर कर सकते हैं, खोल सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट ज़रूर करें।